So hey guys welcome back to another new video. आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है आप लोगों के लिए, अगर आप लोग pi network पे माइन करते हो, क्योंकि आज के इस वीडियो पे हम लोग पाई के withdrawal process के बारे में बात करने वाले हैं। Step by step full process हम लोग जानेंगे कि अपने pi coin को हम कैसे एक्सचेंज पे ट्रांसफर करके उसको सेल करके बैंक withdraw कर सकते हैं। तो वीडियो को बिना स्किप करे अंत तक जरूर देखना। चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को करते हैं स्टार्ट। ऑलराइट, तो गाइज आप में से काफी सारे लोग ऐसे सोचते होंगे कि जो पाई हम माइन करते हैं, यानी कि जो पाई हमारे pi network के एप्लीकेशन पे सबसे ऊपर दिखता है, वो पाई को हम डायरेक्टली जो एक्सचेंज पे ट्रांसफर करके उसको सेल कर सकते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। एक्सचेंज पे ट्रांसफर करने के लिए या फिर pi coin को यूज़ करने के लिए सबसे पहले हमें अपने pi coin को मेन नेट वॉलेट पे ट्रांसफर करना होता है। बेसिकली एक वॉलेट क्रिएट करना होता है और वो वॉलेट पे हमें अपने pi coin को ट्रांसफर करना होता है। अपने माइन किया हुआ पाई को वॉलेट में ट्रांसफर करने के लिए दो प्रोसेस करना मैंडेटरी है। सबसे पहला KYC and second mainnet checklist. KYC complete करने के बाद जैसे आप मेन नेट चेकलिस्ट कंप्लीट करते हो और मेन नेट चेकलिस्ट के आठों स्टेप कंप्लीट होने के बाद आपके माइन किया हुआ pi coin आपके वॉलेट में ऑटोमेटिकली माइग्रेट कर दिए जाते हैं पाई कोर टीम के द्वारा। उम्मीद करता हूँ कि kyc और मेन नेट चेकलिस्ट ये दोनों स्टेप आप में से ऑलमोस्ट सभी लोगों का कंप्लीट हो चुके होंगे। अगर ये दोनों स्टेप में से किसी भी स्टेप में पेंडिंग है तो आपको पेशेंस के साथ वेट करना है जब तक कंप्लीट ना हो जाए। ये दोनों स्टेप फुल्ली कंप्लीट होने के बाद आपका पाई आपके वॉलेट पे ट्रांसफर कर दिया जाता है। उसके बाद क्या प्रोसेस आपको फॉलो करना होगा ये बताने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, अगर अभी तक आपने kyc और मेन नेट चेकलिस्ट कंप्लीट नहीं किया है तो मैंने दोनों प्रोसेस के सेपरेट वीडियो ऑलरेडी बना रखा है जिसमें अच्छे खासे व्यूज भी है। तो डिस्क्रिप्शन पर ऊपर आई बटन पे दोनों वीडियो का लिंक मिल जाएगा, जरूर जाके वो वीडियो को देखना और KYC and mainnet checklist को कंप्लीट कर लेना। ओके, तो अभी बात करते हैं कि आपको क्या प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा जब आपका pi coin आपके वॉलेट में ट्रांसफर कर दिया जाता है। तो बेसिकली जब आपका मेन नेट चेकलिस्ट का लास्ट स्टेप यानी कि माइग्रेट टू मेन नेट वाला स्टेप कंप्लीट हो जाता है तब आपके पाई आपके मेन नेट वॉलेट पे ट्रांसफर कर दिया जाता है, राइट। तो आपको बेसिकली पाई ब्राउजर ओपन करके वॉलेट डॉट पाई के ऑप्शन पे जाना है, वहाँ पे अपने वॉलेट को लॉगिन कर लेना है फिंगरप्रिंट या फिर पास फ्रेज से। जैसे आप वॉलेट लॉगिन करोगे सबसे ऊपर आपको पाई मेन नेट और टेस्ट नेट का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे आपको पाई मेन नेट सेलेक्ट करना है एंड उसके बाद आपको अपने वॉलेट एड्रेस देखने को मिलते हैं। उसके ठीक नीचे आपको जो है आपका पाई देखने को मिल जाएगा कि कितना पाई आपका माइग्रेट हुआ है। यहाँ पे एक चीज आप लोगों को समझना है, आप देखोगे तो pi network के एप्लीकेशन पे सबसे ऊपर जो पाई आपको दिखते हैं वो सेम पाई यहाँ पे माइग्रेट नहीं होते हैं। तो जो पाई आपके वेरीफाई होते हैं या फिर जो ट्रांसफरेबल होते हैं सिर्फ वही पाई आपके वॉलेट पे ट्रांसफर किए जाते हैं। कितना पाई आपके ट्रांसफरेबल है, कितना अनवेरीफाइड है, ये आप खुद भी चेक कर सकते हो। सिंपली pi network के एप्लीकेशन पे मेन नेट इन्फो पे जैसे आप क्लिक करोगे तो सभी बैलेंस आपको वहां पे दिख जाएंगे। अगर ये बैलेंस डैशबोर्ड के बारे में आप लोगों को समझ नहीं आया अच्छे तरीके से तो इसका भी वीडियो ऑलरेडी मैं बना रखा हूँ, नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा, जरूर जाके चेक कर लेना। तो आपको उस वीडियो से पता चल जाएगा कि अनवेरीफाइड बैलेंस क्या है और उसको हम कैसे वेरीफाई करके वॉलेट पे ट्रांसफर कर सकते हैं। ओके, तो coming back to main point, आपके वॉलेट एड्रेस के नीचे आपको पाई दिखते हैं, राइट। उसके नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है जहां पे आपको अवेलेबल बैलेंस देखने को मिलते हैं। अभी एक चीज समझना, वॉलेट एड्रेस के नीचे जो पाई आपको दिखते हैं ये पाई को आप डायरेक्टली यूज नहीं कर सकते हो या फिर कहीं पे भी सेंड नहीं कर सकते हो।
आपको अपने pi को यूज़ करने के लिए या कहीं पे भी सेंड करने के लिए सिंपली वो pi को आपको जो है अवेलेबल बैलेंस पे ट्रांसफ़र करना होता है। जितने pi आपके अवेलेबल बैलेंस पे रहेंगे वो pi को आप यूज़ कर सकते हो या फिर कहीं पे भी सेंड या सेल कर सकते हो। अपने वॉलेट के pi को अवेलेबल बैलेंस पे ट्रांसफ़र करने का प्रोसेस भी बिल्कुल ईजी है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक हिस्ट्री और एक माइग्रेशन का। आपको सिंपली माइग्रेशन पे आना है और यहाँ पे आपको दोनों टाइप के pi देखने को मिल जाएंगे। जो pi आपने लॉक किया है वो भी pi आपको देखने को मिलेगा और जो pi आपका अनलॉक है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे आप लॉक pi पे क्लिक करोगे तो वहां पे सबसे नीचे जो है आपको टाइम भी दिख जाएगा कि कितने टाइम तक आपने लॉक किया है, तो वो टाइम पीरियड के बाद ही आप जो है वो pi को मूव कर सकते हो अवेलेबल बैलेंस पे। लेकिन जो अनलॉक pi है उसको मूव करने का प्रोसेस मैं आप लोग को बता देता हूँ। बेसिकली जब mainnet Checklist के लास्ट स्टेप कंप्लीट होते हैं तभी आपके वॉलेट पे आपके pi आ जाते हैं, राइट। तो उस दिन से 14 दिन के बाद जो है आपके अनलॉक pi के साइड में एक मूव बटन आपको देखने को मिल जाएगा, यानी कि आपके अनलॉक pi wallet में माइग्रेशन होने के 14 दिन बाद आप उसको अवेलेबल बैलेंस पे ट्रांसफर कर सकते हो। तो जैसे ही 14 दिन हो जाते हैं मूव का बटन दिखेगा। जैसे आप मूव पे क्लिक करोगे तो आपको एक कंफर्मेशन मैसेज आएगा, उसको ओके करते ही आपका वो बैलेंस जो है अवेलेबल बैलेंस पे आपको शो होने लगेगा। मेरा वॉलेट पे आप लोग देख सकते हो जो pi लॉक था और जो अनलॉक था दोनों pi हमने जो है मूव कर लिया है अवेलेबल बैलेंस पे, क्योंकि हमने लॉकअप कॉन्फ़िगर करते वक्त लॉकअप ड्यूरेशन जो सेट करना होता है उसको हमने सिर्फ और सिर्फ छह महीने का ही किया था, जो कि वो टाइम पीरियड खत्म हो चुका है। तो हमने अपना बैलेंस को जो है मूव कर लिया है अवेलेबल बैलेंस पे। ओके, तो अवेलेबल बैलेंस पे जो भी बैलेंस आपको शो होते हैं आप उसको यूज कर सकते हो, चाहे आपको किसी भी वॉलेट एड्रेस पे ट्रांसफर करना हो या फिर किसी भी एक्सचेंज पे ट्रांसफर करना हो या फिर उसको जो है सेल करना हो। अभी यहाँ पे एक चीज आप लोग को समझना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। आप लोग को पता होगा pi का अभी भी एनक्लोज मेननेट चल रहा है, यानी कि अभी के टाइम पे हम pi को जो है किसी भी फिएट या फिर क्रिप्टो करेंसी पे एक्सचेंज नहीं कर सकते हैं। लेकिन एनक्लोज मेननेट के दौरान बार्टर ट्रेडिंग करना अलाउ है, इसलिए लोग अभी के टाइम पे वर्ल्ड वाइड बार्टर ट्रेड करते हैं। बार्टर ट्रेड का सिंपल सा मतलब है कि आप किसी को pi coin सेंड कर रहे हो और उनसे pi coin के बदले में सामान या सर्विसेज लेते हो। बाहरी देशों में अगर आप लोग देखोगे जैसे China, Philippines, Vietnam, South Korea, ये सभी जगह पे जो है दुकानदार या वेंडर pi के पेमेंट को एक्सेप्ट करते हैं। इंडिया में भी कई सारे जगह पे जो है pi पेमेंट एक्सेप्ट करते हैं दुकानदार। तो जहाँ पे भी आपको pi पेमेंट एक्सेप्ट होते हुए नजर आते हैं आप वहाँ पे जो है pi coin से पेमेंट करके सामान या सर्विसेज ले सकते हो। ऑल्दो इंडिया में अभी के टाइम पे pi coin को बहुत कम प्राइस में सपोर्ट किया जाता है, लेकिन वर्ल्ड वाइड अगर आप लोग देखोगे तो एक pi को तीन लाख चौदह हजार डॉलर के अकॉर्डिंग एक्सेप्ट किया जा रहा है अभी के टाइम पे। और अगर आप लोग रेगुलर मेरे वीडियोस को देखते हो तो मैं हर एक वीडियो पे आपको कुछ प्रूफ भी शेयर करता हूँ इसके। ओके, अब तक तो हमने बार्टर ट्रेडिंग के बारे में बात किया है, अभी हम लोग एक्सचेंज ट्रांसफर के बारे में बात करते हैं। तो जैसे कि हमने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि अभी pi का एनक्लोज मेननेट चल रहा है। एनक्लोज मेननेट में बहुत सारे फायरवॉल pi कोर टीम की तरफ से रखा गया है। जब वो रिमूव कर दिया जाएगा तब pi के ओपन मेननेट लॉन्च हो जाएगा। एंड ओपन मेननेट के बाद ही हमें एक्सचेंज लिस्टिंग देखने को मिल जाएगा, तब हमें पता चल जाएगा कि pi coin कौन कौन से एक्सचेंज पे लिस्ट होने वाले हैं। जैसे ही किसी भी एक्सचेंज पे लिस्ट हो जाता है तब हम इजीली अपने pi coin को वो पर्टिकुलर एक्सचेंज पे ट्रांसफर भी कर सकते हैं एंड I N R pair पे उसको सेल करके बैंक withdraw भी कर सकते हैं। आप लोग सोच रहे होंगे इसके लिए तो काफ़ी टाइम हमें वेट करना पड़ेगा, लेकिन अभी अगर हमें सेल करना है तो हम कैसे सेल कर सकते हैं, तो मैं वो भी आप लोग को बताऊंगा। लेकिन देखो, अगर ऑफिशियल तरीके से आपको सेल करना है अपने pi coin को तो उसके लिए डेफिनेटली आपको ओपन मेननेट तक वेट करना है। आपको पता होगा रिसेंटली मेननेट रोड मैप का वर्जन वन को रिलीज किया गया है और दिसंबर महीने में जो वर्जन टू भी रिलीज होने वाले हैं। वर्जन टू में हमें कंपनी के फ्यूचर प्लान के बारे में पता चलने वाला है एंड ओपन मेननेट के लिए क्या प्रोग्रेस बाकी रहेगा वो भी हमें पता चलने वाला है। एंड इवन ये भी हो सकता है कि ओपन मेननेट का टाइम पीरियड भी हमें देखने को मिले। तो ओवरऑल अगर ऑफिशियली आपको सेल करना है या फिर एक अच्छे प्राइस में सेल करना है तो आपको डेफिनेटली ओपन मेननेट तक वेट करना पड़ेगा। जैसे ओपन मेननेट लॉन्च हो जाता है तो मैं आप लोगों के लिए लाइव फुल प्रोसेस के साथ एक वीडियो बना दूंगा, जहां पे मैं आप लोगों को डिटेल्स में बताऊंगा कि किस तरीके से आपको अपने pi coin को एक्सचेंज में ट्रांसफर करना है, then I N R P R पे उसको सेल करना है और बैंक withdraw करना है। ओके, तो अभी बात करते हैं कि अभी के टाइम पे अगर आपको अपने pi coin को सेल करना है तो आप किस तरीके से उसको सेल कर सकते हो। देखो, ओपन मेननेट लॉन्च नहीं हुआ, यानी कि लोग जो है ब्लैक में सेल कर रहे हैं दूसरे पायनियर के पास। तो सबसे पहला तरीका है किसी भी दूसरे pi बायर के साथ आपको डील करना है, उनको आपको जो है अपने pi को सेंड करना है और उनसे जो है आपको बदले में पैसे ले लेना है। ध्यान रखिए, ऐसा तभी आपको करना है जब पर्सनली आप सामने वाले बंदे को जानते हो, नहीं तो स्कैम होने के चांसेस जो है हंड्रेड परसेंट रहते हैं। इसके अलावा एक ट्रस्टेड प्रोसेस भी है अपने pi coin को सेल करने के लिए, जो मैं आप लोग को बता देता हूँ। तो बेसिकली pi के एक पी टू पी एक्सचेंज भी है जिसका नाम है pi ब्रिज। बहुत सारे लोग अभी के टाइम पे pi ब्रिज में अपने pi coin को सेल कर रहे हैं, या फिर वहाँ पे आपको बाय का भी ऑप्शन मिलता है, तो अगर आपको बाय भी करना है तो बाय भी कर सकते हो वो एप्लीकेशन से। pi ब्रिज बेसिकली एक पी टू पी प्लेटफॉर्म है, वहाँ पे बेसिकली बहुत सारे बायर एंड सेलर्स रहते हैं। अगर आपको बाय करना है तो आप बाय भी कर सकते हो, अगर सेल करना है तो आप सेल भी कर सकते हो। pi ब्रिज में अपने pi को सेल करने के लिए सबसे पहले तो pi ब्रिज में अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा, देन वहाँ पे अपना kyc करना पड़ेगा। kyc मतलब आपको वहाँ पे जो है pi या फिर यूएसडीटी डिपॉजिट करना पड़ता है। जैसे डिपॉजिट करोगे तो kyc भी कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद सिंपल सा तरीका है, आपको वॉलेट लॉगिन करना है अपने pi ब्राउजर में और वहाँ से आपको जो है pi ट्रांसफर कर देना है pi ब्रिज में। उसके बाद pi ब्रिज में आप अपने pi को सेल कर सकते हो। सेल करके यूएसडीटी आपको मिल जाएगा, वो यूएसडीटी को आप जो है किसी भी एक्सचेंज पे ट्रांसफर कर सकते हो। देन वो एक्सचेंज पे पी टू पी या फिर बैंक withdraw के फीचर को यूज करके आपको वो यूएसडीटी को जो है आईएनआर यानी कि इंडियन रुपीज में ट्रांसफर करके बैंक withdraw ले लेना है। एक चीज मैं आपको जरूर बताना चाहता हूँ कि वहाँ पे जो है pi का प्राइस बहुत कम है, 25 से 30 रुपए तक आपको पर pi coin के प्राइस देखने को मिलेगा। इतना कम प्राइस में अगर आपको अपने pi coin को सेल करना है तो आप लोग कर सकते हो, बाकी मैं आप लोग को रिकमेंड नहीं करूंगा अभी के टाइम पे सेल करने के लिए। एंड गाइस, अगर आप लोग को pi ब्रिज के बारे में जानना है कि pi ब्रिज के थ्रू हम कैसे अपने pi coin को सेल करके बैंक withdraw कर सकते हैं, तो आप लोग इसके बारे में कमेंट में बता सकते हो। मैं आप लोगों के लिए लाइव प्रोसेस के साथ एक कंप्लीटली सेपरेट वीडियो बना दूंगा। इस पूरे वीडियो पे हमने आपको pi coin का withdrawal process के बारे में बताया। जितने भी आप में से नए या फिर पुराने पायनियर्स हो, सभी को उम्मीद करता हूँ पता चल चुके होंगे कि withdraw करने के लिए हमें क्या-क्या प्रोसेस फॉलो करना पड़ता है। गाइस, I hope कि ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल लगता तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। और pi network के बारे में और भी जानकारी अगर आपको चाहिए तो इसी चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन पे जा करके pi network का प्लेलिस्ट आप लोग चेक कर सकते हो। वहाँ पे सभी टाइप के वीडियोस आप लोगों को मिल जाएंगे।
ऑल्सो pi का प्लेलिस्ट आप लोगों को स्क्रीन पे भी शो हो रहा है, वहाँ से भी जाके आप किसी भी टाइप के वीडियोस को देख सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से बहुत जल्द नेक्स्ट और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।